नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बारहवीं बोर्ड के बच्चों के लिए जारी हुआ दिशा निर्देश। ED ने Lalu परिवार को लेकर किया यह बड़ा दावा। BPSC शिक्षक भर्ती फेज तीन की परीक्षा March में हो सकती है आयोजित। गंगा घाट पर बनेगी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की दुनिया की सबसे ऊंची आदमकद प्रतिमा। भारतीय टीम में सरफराज खान के चयन पर सूर्य कुमार यादव का रिएक्शन। इसके साथ ही बढ़ते शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar Board बारहवीं की परीक्षा को लेकर अधिकारियों ने की समीक्षा बैठक। एक फरवरी से Bihar Board इंटरमीडिएट की परीक्षा आरंभ होने वाली है, जो बारह फरवरी तक चलेगी। परीक्षा को लेकर प्रदेश में पंद्रह परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। साथ ही परीक्षा के लिए लगभग तैयारी पूरी की जा चुकी है। परीक्षा के संबंध में प्रदेश के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी प्रमंडल के डीआईजी और कमिश्नर समेत सभी जिला के डीएम और एसपी के साथ बैठक की है। इस बैठक में परीक्षा को कदाचार मुक्त और सफलतापूर्वक संपन्न करने को लेकर चर्चा की गई है। बैठक के दौरान शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर भी उपस्थित रहे। बैठक में परीक्षा की तैयारी पर चर्चा के अलावे और भी कई महत्वपूर्ण दिशा निर्देश दिए गए हैं। साथ ही यह बात भी सामने आई है कि सभी परीक्षा केंद्रों पर धारा एक लागू रहेगी। परीक्षा केंद्र पर केंद्राध्यक्ष को छोड़कर कोई भी कर्मी या पदाधिकारी मोबाइल फोन नहीं लाएंगे, इसके निर्देश भी दिए गए हैं। राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi की पुण्यतिथि के अवसर पर सीएम नीतीश ने दी मौन श्रद्धांजलि। आज राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi की पुण्यतिथि है। इस अवसर पर पटना के गांधी घाट पर स्वतंत्रता संग्राम के हुतात्माओं की स्मृति में मौन श्रद्धांजलि अर्पित की जाने के मुख्य कार्यक्रम आयोजित हुए हैं। इस दौरान राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi की समाधि पर सीएम नीतीश ने पुष्प चक्र अर्पित किया और श्रद्धांजलि दी। कार्यक्रम के दौरान सशस्त्र पुलिस द्वारा सलामी देने के साथ दो मिनट की शोक सलामी भी दी गई है। इस दौरान नीतीश सरकार के कई मंत्री मौजूद दिखे, जिनमें उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिंह, विजय कुमार चौधरी, श्रवण कुमार और अन्य लोग शामिल थे। इन मंत्रियों के अलावा कई बड़े पदाधिकारी भी मौजूद थे। सभी ने इस अवसर पर राष्ट्रपिता को नमन किया और मौन श्रद्धांजलि अर्पित की। नियोजित शिक्षकों के इन शर्तों को नहीं मानने पर सक्षमता परीक्षा का होगा बहिष्कार। प्रदेश में नियोजित शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा दिलवाने के लिए बिहार सरकार सक्षमता परीक्षा ले रही है, लेकिन नियोजित शिक्षक लगातार सक्षमता परीक्षा का बहिष्कार कर रहे हैं। इससे लेकर बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव और पूर्व सांसद शत्रुघ्न प्रसाद सिंह द्वारा कहा गया कि सरकार ने नियोजित शिक्षकों को विशिष्ट शिक्षकों में अपग्रेड करने के लिए ऐसी शर्तें रख दी है जिन्हें मानना संभव नहीं है। सरकार ने विशिष्ट शिक्षक नियमावली दो हज़ार तेईस में मनमाने शर्त जोड़ दिए हैं। विशिष्ट शिक्षक नियमावली के खंड चार में उपबंधित सक्षमता परीक्षा के लिए तीन जिले का विकल्प देने को कहा गया है। शिक्षकों को दूसरे स्कूलों में जहां तहां पदस्थापना अथवा तबादला करने का नियम बनाया गया है। इसके साथ ही बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने कंप्यूटर आधारित ऑनलाइन परीक्षा लेने का ऐलान किया है। आगे उन्होंने ऐलान करते हुए कहा कि सरकार जब तक ऐसे कठिन शर्तों को नहीं हटाएगी तब तक नियोजित शिक्षक सक्षमता परीक्षा के लिए आवेदन पत्र नहीं भरेंगे।
ED ने लालू परिवार को लेकर किया यह बड़ा दावा। नौकरी के बदले जमीन मामले में लालू परिवार की मुश्किलें अब और बढ़ गई हैं। इस मामले को लेकर बीते ही दिन करीब 10 घंटे तक ED द्वारा लालू यादव से पूछताछ भी की गई। साथ ही अब ED ने इस मामले को लेकर प्रेस रिलीज भी किया है। ED द्वारा कहा गया है कि पुलिस हिरासत में एक अन्य आरोपी हृदयानंद चौधरी राबड़ी देवी को गौशाला का पूर्व कर्मचारी है, जिसने एक उम्मीदवार से संपत्ति अर्जित की थी और बाद में उसे हेमा यादव को हस्तांतरित कर दिया गया था। साथ ही ED द्वारा कहा गया कि लालू प्रसाद के परिवार के सदस्य जिनमें राबड़ी देवी, मीसा भारती, हेमा यादव शामिल हैं, उन्हें अभियोजन की शिकायत में आरोपी बनाया गया था। उन्हें अभ्यर्थियों के परिवारों से नाम मात्र राशि के बदले भूखंड प्राप्त हुए थे। BPSC शिक्षक भर्ती फेज तीन की परीक्षा March में हो सकती है आयोजित। BPSC शिक्षक भर्ती को लेकर इस वक्त एक बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक बिहार शिक्षक फेज तीन की परीक्षा March में आयोजित हो सकती है। मालूम हो कि BPSC द्वारा जो अकेडमिक कैलेंडर जारी किए गए थे उसके मुताबिक यह परीक्षा अगस्त में होने वाली थी, लेकिन अब इस परीक्षा के March में आयोजित होने की तैयारी की जा रही है। परीक्षा को लेकर मीडिया खबरों के मुताबिक जानकारी मिली है कि शिक्षा विभाग भी इसकी तैयारी में जुटे हुए हैं। सभी जिलों से रिक्तियों की मांग 10 फरवरी तक की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्राइमरी से लेकर प्लस टू तक की भर्ती इस फेज तीन बहाली के तहत की जाएगी। विधानसभा अध्यक्ष को पद से हटाने के लिए नीतीश सरकार कर रही अविश्वास प्रस्ताव की तैयारी। विधानसभा में विश्वास मत प्राप्त करने के लिए 10 फरवरी तक तैयारी शुरू की जा चुकी है। इसका निर्णय सीएम Nitish kumar की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय बैठक के दौरान लिया गया है। बता दें कि एनडीए ने 28 जनवरी को ही विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव दिया था। ऐसे में जो नियम है उसके मुताबिक विधानमंडल का सत्र 14 दिनों के बाद ही आहूत किया जा सकता है, इसलिए 10 फरवरी के दिन को ही तय किया गया है। उसके बाद ही बजट सत्र चलाया जाएगा और इसकी प्रक्रिया अलग से चलेगी, जो आगे 12 फरवरी तक भी चलाया जा सकता है। विधानसभा अध्यक्ष के खिलाफ जब 10 फरवरी को अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा तो उन्हें पद से हटाने के लिए सदन में नीतीश सरकार मत प्राप्त करेगी। आपको बता दें कि नीतीश सरकार को पहले से ही पूर्ण बहुमत प्राप्त है, यह केवल औपचारिकता के ख्याल से ही किया जा रहा है। विज्ञापन में राजद के दावों के जदयू ने दिए जवाब। बिहार के सियासत में बदलाव के बाद राजद की तरफ से कई अखबारों में विज्ञापन दिए गए थे, जहां तेजस्वी के कई कामों को गिनवाया गया था। विज्ञापन के जरिए लिखा गया था कि आपने कहा, आपने किया, आप ही करेंगे। अब इसी को लेकर बिहार में बनी एनडीए सरकार द्वारा पलटवार किया गया है। दरअसल एनडीए में शामिल जदयू की तरफ से जो विज्ञापन दिए गए हैं उसमें कहा गया है कि मेरा नेता मेरा अभियान, इस स्लोगन के साथ ही Nitish kumar के योजनाओं पर भी बात की गई है। इस विज्ञापन में Nitish kumar के साथ साथ Nitish kumar के करीबी अशोक चौधरी की तस्वीर भी है। इस विज्ञापन में Nitish kumar के हर वित्तीय वर्ष के बारे में, निश्चय योजना के बारे में, पक्की सड़कों के बारे में और पंचायती राज्य एवं नगर निकाय चुनावों में महिलाओं और पिछड़े वर्ग को आरक्षण देने आदि की चर्चा की गई है।
बिहार के औराई थाना क्षेत्र में शराब के मिनी फैक्ट्री पर पुलिस की छापेमारी। बिहार में पूर्ण शराबबंदी के बावजूद भी एक बार फिर से बिहार में शराब तस्करी के मामले सामने आए हैं। दरअसल इन शराब तस्करों के खिलाफ मुजफ्फरपुर पुलिस सख्ती से अभियान चला रही थी। इसी बीच औराई थाना क्षेत्र के भरथुआ चौर में शराब कारोबारी द्वारा अवैध रूप से शराब पैकिंग की खबर मुजफ्फरपुर जिले के वरीय अधिकारियों को मिली। उसके बाद इन वरीय अधिकारियों ने औराई थाना पुलिस को इस मामले पर तेजी से कार्रवाई करने का निर्देश दिया। जब पुलिस ने उस जगह पर छापेमारी की तो भारी मात्रा में यहां से शराब के बोतल बरामद किए गए। छापेमारी में 235 लीटर विदेशी शराब और 450 शराब की खाली बोतल और 5 ड्राम जब्त किए गए हैं। इस दौरान पुलिस ने दो कारोबारियों को भी गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि इस मिनी शराब फैक्ट्री को लेकर वीडियो भी वायरल हुआ था। फिलहाल मामले को लेकर आगे की कार्रवाई और पूछताछ की जा रही है। बारहवीं बोर्ड बच्चों के लिए जारी हुआ दिशा निर्देश। Bihar Board इंटरमीडिएट परीक्षा को लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा दिशा निर्देश जारी किया जा चुका है, जिसमें बारहवीं बोर्ड के बच्चों को थोड़ी राहत भी दी गई है। दरअसल समिति द्वारा जारी दिशा निर्देश के बाद बच्चों को परीक्षा में जूता मोजा पहनकर आने की अनुमति दे दी गई है। साथ ही कहा गया है कि परीक्षा केंद्र पर किसी भी हाल में आधे घंटे पहले प्रवेश लेना है, नहीं तो परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। यानी दिन बच्चों की परीक्षा पहली पाली में सुबह साढ़े नौ बजे है तो उन्हें केंद्र पर नौ बजे तक पहुंचना होगा। वहीं द्वितीय पाली में जिन बच्चों की परीक्षा दो बजे है वे डेढ़ बजे ही केंद्र पर पहुंचेंगे। वहीं जिन बच्चों के एडमिट कार्ड में किसी और की तस्वीर छपी है तो वे अन्य पहचान पत्र जैसे आधार कार्ड के साथ केंद्र पर पहुंचेंगे। गंगा घाट पर बनेगी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की दुनिया की सबसे ऊंची आदमकद प्रतिमा। बिहार में गंगा घाट के नजदीक भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की 243 फीट ऊंची आदमकद प्रतिमा लगाने की तैयारी की जा रही है। बता दें कि इस बात का निर्णय पटना नगर निगम की बैठक के दौरान लिया गया है। इसकी ऊंचाई स्टैचू ऑफ यूनिटी से भी इकसठ मीटर ऊंची होने वाली है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की यह प्रतिमा जब बनकर तैयार हो जाएगी तब यह दुनिया के सबसे ऊंची प्रतिमा होगी। इस संबंध में पटना मेयर सीता साहू द्वारा बताया गया कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 1923 में पटना नगर पालिका के चेयरमैन बने थे, जिनके 100 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में पटना नगर निगम की सशक्त अस्थायी समिति द्वारा यह प्रस्ताव पारित कर राज्य सरकार को भेजा गया है। इस दौरान उन्होंने बताया कि देश के पहले राष्ट्रपति भारत रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की पटना न केवल कर्म भूमि रही है, बल्कि उनकी समाधि भी पटना में ही है। इस प्रतिमा को लोग स्टैचू ऑफ विजडम के नाम से जानेंगे। तेजस्वी के 10 लाख नौकरी के वादों पर सुशील मोदी ने साधा निशाना। बीजेपी नेता सुशील मोदी ने तेजस्वी के 10 लाख नौकरी के वादों पर निशाना साधते हुए कहा है कि पहली कैबिनेट में 10 लाख नौकरी देने का वादा 17 महीनों में भी पूरा नहीं हो सका। आगे उन्होंने कहा कि इनके शिक्षा मंत्री और सचिव आपस में लड़ते रहे और Tejashwi Yadav अब शिक्षक नियुक्ति का श्रेय लेने में लगे हुए हैं। चार महीने कार्यालय नहीं गया और रामचरितमानस पर टिप्पणी का कर द्वेष फैलाते रहे। उसके नेता Tejashwi Yadav सत्ता से बाहर होने पर एक दशमलव दो दो लाख शिक्षकों को नौकरी देने का श्रेय लेने की कोशिश कैसे कर रहे हैं? इसमें मंत्री का क्या रोल था? राज्य स-, रा-, राज्य सरकार की नियुक्तियां मुख्यमंत्री के नीतिगत निर्णय और उनकी सम्मति से हुई है, जब जबकि राजद के लोग सेखी बघाड़ने में लगे हुए हैं। Tejashwi Yadav के सामने सुशील मोदी ने सवाल खड़े करते हुए कहा कि Tejashwi Yadav बताएं कि महागठबंधन की सरकार में कैबिनेट की पहली बैठक में 10 लाख लोगों को सरकारी नौकरी देने का वादा 17 महीनों में पूरा क्यों नहीं कर सकी। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दूसरे दिन राहुल गांधी ने किसानों से की ये बात। आज बिहार में कांग्रेस के भारत जोड़ो न्याय यात्रा का दूसरा दिन है। आज राहुल गांधी पूर्णिया पहुंचे। इस दौरान उन्होंने नवोदय विद्यालय के बच्चों के साथ मुलाकात करने के साथ ही सीसाबारी में किसानों से मुलाकात की। इनसे बातचीत के दौरान राहुल गांधी ने कहा कि देश की सरकार अडानी अंबानी का कर्ज माफ कर रही है, लेकिन किसानों का कर्ज माफ नहीं हो रहा। बता दें कि इस बातचीत के समय राहुल गांधी किसानों के साथ एक अलग अंदाज में सर पर गमछा बांधे और खटिया पर बैठे नजर आए थे। इस दौरान उन्होंने किसानों द्वारा बनाए गए कुल्हड़ की चाय भी पी। उसके बाद होटल के लिए रवाना हो गए। भारतीय टीम में सरफराज खान के चयन पर सूर्य कुमार यादव का रिएक्शन। लंबे समय से भारतीय टीम में सिलेक्ट होने का इंतजार कर रहे सरफराज खान को अब टीम में सिलेक्ट कर लिया गया है। इंग्लैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच के लिए टीम में हुए बदलाव की घोषणा बीसीसीआई द्वारा सोमवार को ही कर दी गई। दूसरे टेस्ट से केएल राहुल और रविंद्र जडेजा चोटिल होने के कारण बाहर हो चुके हैं। अब इनकी जगह पर वॉशिंगटन सुंदर, सरफराज खान और सौरभ कुमार को टीम में शामिल कर दिया गया है। अब 2 फरवरी को भारत और इंग्लैंड के बीच दूसरा टेस्ट विशाखापट्टनम में होने वाला है। वहीं भारतीय टीम में सरफराज खान का चयन होने के बाद सूर्य कुमार यादव ने उन्हें बधाई दी है। उन्होंने सरफराज खान के साथ फोटो शेयर करते हुए लिखा कि भारतीय टीम से लड़के को बुलावा आया है, उत्सव की तैयारी करो। सूर्य कुमार के इस तस्वीर को सरफराज खान ने भी अपनी स्टोरी में रिपोस्ट किया है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल का रेट। बिहार में आज यानी 30 जनवरी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी कर दिए गए हैं। इसके मुताबिक आज पटना में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए तो वहीं डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए है। बात करें गया की तो यहाँ पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए तो डीजल पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए है। दरभंगा में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव आठ दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव पाँच छह रुपए है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल की कीमत एक चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए है। किशनगंज में पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ दशमलव नौ शून्य रुपए और डीजल की कीमत छियानवे दशमलव पाँच शून्य रुपए है। मधुबनी में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव छह आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव तीन छह रुपए है। भोजपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव एक चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव आठ आठ रुपए है। समस्तीपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो एक रुपए और डीजल तिरानवे दशमलव नौ नौ रुपए है। सिवान में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच सात रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए है। पूर्णिया में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव पाँच सात रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव दो छह रुपए है। वैशाली में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव तीन दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव एक एक रुपए है। औरंगाबाद में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन पाँच रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव शून्य सात रुपए है। बांका में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव एक चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव आठ पाँच रुपए है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रंजीत मिश्रा, मोहम्मद साकिर हुसैन, नौसाद रजा, सादुल्ला पालवी, कुमार कौशल सिंह, रवि कुमार राम, आर के राणा, कन्हैया कुमार, रमन कुमार, छोटू राजा, बाबूलाल मरांडी, बिमल किशोर, अजय ठाकुर, राजकिशोर महतो, उमेश ऋषिदेव। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi के पुण्यतिथि पर आप उन्हें कैसे श्रद्धांजलि देना चाहेंगे? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।